BIHAR में नगर निकाय चुनाव के ऐलान के बाद पहले चरण का मतदान और मतगणना दोनों पूरे हो चुके हैं। इसके बाद अब दूसरे चरण का मतदान आगामी 28 दिसंबर को होने हैं। इसका परिणाम 30 दिसंबर को घोषित होगा। वहीं इस चरण के मतदान को लेकर सबसे अधिक चर्चा का विषय PATNA नगर निगम बना हुआ है। इसको लेकर प्रशासन के तरफ से सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है। मिली जानकारी के अनुसार PATNA नगर निगम चुनाव में नजर रखने के लिए अलग अलग वार्डों के लिए छह कंट्रोल रूम बनाए गए हैं और एक मुख्य कंट्रोल रूम भी बनाया गया है। कंट्रोल रूम 26 दिसंबर से लेकर मतदान प्रक्रिया समाप्त होने तक सक्रिय रहकर काम करेंगे। इस दौरान किसी भी तरह की गड़बड़ी से लेकर शिकायतों से अवगत कराने के लिए कंट्रोल रूम का मोबाइल नंबर भी जारी किया गया है। इसके अलावा निर्वाची एवं सहायक निर्वाची पदाधिकारी भी बनाए गए हैं। बता दें कि PATNA नगर निगम चुनाव संपन्न कराने के लिए 41 निर्वाची पदाधिकारी सहित सहायक निर्वाची पदाधिकारी नियुक्त किए गए हैं। निर्वाची पदाधिकारी सह उप विकास आयुक्त तनय सुल्तानिया को बनाया गया है। इनके स्तर पर भी चुनाव प्रक्रिया पर निगरानी रखने के लिए स्थापित नियंत्रण कक्ष के लिए सहायक निर्वाची पदाधिकारी बनाए गए हैं। इसमें सहायक समाहर्ता शैलजा पांडे सहित अन्य पदाधिकारी शामिल हैं। निर्वाची पदाधिकारी सहित सहायक निर्वाची पदाधिकारियों की संख्या की बात करें तो यह संख्या सत्रह है। इसके अलावा 24 सहायक निर्वाची पदाधिकारी की नियुक्ति की गई है। गौरतलब हो कि PATNA में नगर निकाय चुनाव को लेकर यह आदेश PATNA के जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर द्वारा जारी की गई। दूसरे चरण के चुनाव में पहली बार मेयर और ड्यूटी मेयर का चुनाव करवाया जा रहा है। मेयर के कुल सत्रह पदों के लिए तीन सौ अंठावन उम्मीदवार चुनावी मैदान में है। सबसे अधिक सुरक्षित PATNA नगर निगम क्षेत्र है। यहाँ एक पद के लिए बत्तीस प्रत्याशी अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। वहीं सबसे कम नौ नौ प्रत्याशी बेतिया नगर निगम और भागलपुर नगर निगम क्षेत्र में है।
जुड़ो दीक्षांत से, करो फ्री खुद को स्ट्रेस से। गूगल प्ले स्टोर से दीक्षांत ऐप डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाओ आसान और मजेदार। दीक्षांत देता है topic wise video with animated visuals and concept wise study materials.
हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब और Facebook पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।